Hi, good evening everyone, welcome to all of you. This is Pooja. Dear students, हम सभी लोग सॉल्व कर रहे हैं BSc nursing के previous year question paper, जिसमें कल की वीडियो में हम लोगों ने 25 क्वेश्चन कवर कर लिए थे। यहाँ पर मेनली हम आपको बायोलॉजी के क्वेश्चन सॉल्व कराते हैं एंड आज भी हम लोग 25 क्वेश्चन बायोलॉजी की ही सॉल्व करेंगे। आप सभी को पता है कि फिजिक्स एंड केमिस्ट्री से भी क्वेश्चंस आते हैं, तो आपको तीनों ही सब्जेक्ट को इक्वल वेटेज देना है, ठीक। इसके साथ साथ जो नर्सिंग एप्टीट्यूड है वहाँ से भी क्वेश्चन आते हैं और कुछ जनरल क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं, तो आपको सभी सब्जेक्ट को इक्वल वेटेज में लेकर चलना है, ठीक है। आज की इस वीडियो में 25 क्वेश्चन मेनली बायोलॉजी के सॉल्व करेंगे। अगर आप चैनल पर नए हैं तो डेफिनेटली आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, शेयर एंड लाइक कर दीजिए। ओके, चलिए स्टार्ट करते हैं आज के जो हमारे 25 क्वेश्चंस हैं। 25 क्वेश्चंस यहाँ तक हम लोगों ने कंप्लीट कर लिया था, है ना। आज का हमारा क्वेश्चन है 26। 26 से हम लोग 26 से 50 तक क्वेश्चंस करेंगे। तो सभी स्टूडेंट से हमारी हम्बल रिक्वेस्ट है कि आप नोटबुक एंड अपना पेन ले लीजिए और इन सभी क्वेश्चंस के आंसर आप अपने आप से देने की कोशिश करें, ठीक। अपना आंसर अपनी बुक पे उसे राइट डाउन करें एंड लास्ट में आप एनालाइज करें कि आपने 25 क्वेश्चंस में से कितने क्वेश्चंस सही किए हैं। इससे क्या होगा कि आप अपनी preparation को चेक कर सकते हैं, एनालाइज कर सकते हैं कि आपको अभी अपनी preparation को और कितना बूस्ट करने की ज़रूरत है। किसी भी एग्ज़ाम के जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन होते हैं या फिर जो उनको मॉडल papers होते हैं उन्हें सॉल्व करना बहुत ज़रूरी होता है कि जिससे आपको अपना कॉन्फिडेंस भी बूस्ट हो, इसके साथ साथ अपनी जो एनालिसिस की पावर है उसे भी आप बूस्ट कर सकें, है ना। क्योंकि आपने थ्योरी फॉर्म में पढ़ लिया और अगर ज़रा सा क्वेश्चन मॉडिफाई करके पूछ लिया तो आप बता नहीं पाते हो, है ना। तो यहाँ से क्या होगा कि आप अपने एनालाइज करने की जो पावर है, जो क्वेश्चन को एनालाइज करने की, उसको समझने की जो पावर है उसे भी इंक्रीज़ कर सकते हो। इसके साथ साथ ये भी चेक कर सकते हो कि आपकी preparation कितनी है, कितने आप क्वेश्चन सही कर पा रहे हो। तो लॉट्स ऑफ बेनिफिट्स होते हैं previous year question paper solve करने के। तो जब तक आपका एग्जाम नहीं हो जाता BSc nursing का, तब तक मैं कंटिन्यू आपके लिए प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर एंड कुछ मॉडल papers लेकर आऊँगी, जिन्हें आप अच्छे से सॉल्व करते रहना। बहुत सारे डाउट्स या कह सकते हैं कि बहुत सारे कॉन्सेप्ट आपके हमारे पेपर सॉल्व करते करते ही क्लियर हो जाएंगे। क्यों? क्योंकि यहाँ पर हम थोड़ा सा डिटेल में जो है डिस्कस करते हुए क्वेश्चन को सॉल्व कराएंगे, ठीक है। तो कई सारे कॉन्सेप्ट तो आपको क्वेश्चन सॉल्व करते ही क्लियर हो जाएंगे। तो चलिए आप ध्यान से और अच्छे से इन क्वेश्चंस के आंसर करने की कोशिश करिए। जो हमारे पास फर्स्ट क्वेश्चन है that is one second जी, तो हमारे पास जो फर्स्ट According to Hugo de Vries the mechanism of evolution is. 26 question क्या कह रहा है कि जो ह्यूगो डेब्रिस हमारे साइंटिस्ट थे उन्होंने एवोल्यूशन के बारे में मैकेनिज्म को बताया था, है ना। एवोल्यूशन की मैकेनिज्म को बताया था, तो उनकी जो एवोल्यूशन की मैकेनिज्म थी उसे क्या कहते थे? फिनोटिपिक वेरिएशन नाम दिया, या फिर साल्टेशन नाम दिया, या मल्टीपल स्टेप म्यूटेशन, या फिर माइनर म्यूटेशन दिया। तो उन्होंने क्या बताया था? यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Option number C, that is saltation. ठीक है, जो ह्यूगो डेब्रिस ने एवोल्यूशन की मैकेनिज्म दी थी उसे उन्होंने साल्टेशन टर्म दिया था। Clear. Now next question, question number 27, which of the following gastric cells indirectly help in erythropoiesis? Erythropoiesis में कौन सी सेल्स अपना रोल प्ले करती हैं? इरिथ्रोपोइसिस दैट मीन्स इरिथ्रोपोइसिस यानी कि आरबीसी के फॉर्मेशन में, आरबीसी के फॉर्मेशन को क्या कहते हैं? इरिथ्रोपोइसिस कहते हैं। तो इरिथ्रोपोइसिस के लिए जो है इसकी प्रोसेस के लिए कौन सी सेल्स रिस्पॉन्सिबल हैं? हमारे पास फर्स्ट क्या है? Goblet cells, mucus cells, chief cells and parietal cells. तो आप करेक्ट आंसर बताने की कोशिश करेंगे। यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? पेराइटल सेल्स। पेराइटल सेल्स के पास क्या है? इंट्रिंसिक कैस्टल इंट्रिंसिक फैक्टर्स है जो कि एरिथ्रोपोइसिस में अपना रोल प्ले करता है। Now next 28, next question 28, select the hormone releasing intrauterine device. यहाँ पर आपको 4 इंट्रा यूटेराइन डिवाइसेस दी गई हैं, इसमें आपको बताना है कि वो कौन सी डिवाइसेस जो हार्मोन को रिलीज़ करती है। ठीक है, जो हमारे पास वॉल्ट्स LNG 20, second Multiload 375 प्रोजेस्ट्रेट, या फिर प्रोजे, प्रोजेस्टेजर्ट LNG 20, या फिर लिपेस लूप मल्टी लोड 375। तो यहाँ पर आप करेक्ट आंसर बताने की कोशिश करेंगे। आप आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Option number C, that is Progestasert LNG 20 intrauterine device है जो कि प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन्स को रिलीज करती है। Okay, now next is 29, question number 29, which of the following is true for golden rice. Golden rice के बारे में आपको फोर स्टेटमेंट्स दिए गए हैं, आपको यहाँ पर करेक्ट स्टेटमेंट्स को चूज करना है। Okay, first is it is vitamin A enriched with a gene from daffodil. Second, it is pest resistant with a gene from Bacillus thuringiensis. Option number C, it is drought tolerant developed using Agrobacterium vector. It has yellow grains becomes of gene introduced from primitive variety of rice. आपको यहाँ पर करेक्ट स्टेटमेंट चूज करना है कि गोल्डन राइस को जब जो है जेनेटिकली मॉडिफाई करके गोल्डन राइस वैरायटी को बनाया गया तो वहाँ पर क्या किया गया था, जो गोल्डन राइस है ये विटामिन ए रिच्ड होता है एंड इसके साथ साथ जो इसके लिए जीन रिस्पॉन्सिबल है वो क्या है, जीन फ्रॉम डेफोडिल, डेफोडिल से जीन को लिया गया था। ठीक है, तो हमारा यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, that is correct answer option number A. Okay, option number A आपका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। Now next question, that is question number 30। Pinus seed can not germinate and established without fungal association. ये फंगल आप इसे सही कर लीजिए, फंगल, ठीक है, fungal association this is become. जो पाइनस का सीड है, ठीक है, जो पाइनस का सीड है ये तभी जर्मिनेट करता है जब इसके साथ फंगल एसोसिएशन होता है। तो ये फंगल एसोसिएशन क्या है, it its embryo is immature, it has obligate association with mycorrhiza, it has very hard seed coat, its seed contain inhibitors that present germination. तो यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, that is option number B, it has obligate association with mycorrhiza. Mycorrhiza क्या है, ये फंगस है, ठीक है, हाइफी जो फंगस की हाइफी है माइकोराइजा, उसके साथ ये फंगल एसोसिएशन को शो करता है पाइनस। ठीक, आप बताएंगे कि साइकस की जो कोरेलाइड रूट्स होती हैं, ठीक है, साइकस की जो कोरोलॉइड रूट्स होती हैं उनमें आ, किसका एसोसिएशन होता है, फंगस का या फिर एल्गी का या फिर बैक्टीरिया का, और आप बताएंगे कि अगर है तो किस ऑर्गेनिज्म का। Okay, now next question 31, which of the following sexually transmitted disease is not completely curable. इनमें से सेक्सुअली ट्रांसमिटेड ऐसी कौन सी डिजीज़ है जो क्यूरेबल कम्प्लीटली उसे ठीक नहीं किया जा सकता, कम्प्लीटली उसे क्योर नहीं किया जा सकता है? गोनोरोइया, जेनाइटल वार्ट्स या फिर जेनाइटल हर्पीस या फिर क्लेमाइडियसिस। तो यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? That is option number B, जो option number C genital herpes. ठीक है, जेनाइटल हर्पीस आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। Next question, question number 32, which of the following statements is incorrect. इनमें से आपको इनकरेक्ट ऑप्शन चूज करना है। Viroids lack a protein coat, जो वायरॉइड्स हैं क्या इनके पास प्रोटीन नहीं होती है, यानी कि इनके पास प्रोटीन की जो कोट होती है, जो प्रोटीन है उसकी एब्सेंस होती है। वायरसेस और ऑब्लिगेट पैरासाइट्स, वायरस क्या है? ऑब्लिगेट पैरासाइट है। Option number C infective constitute in virus in the protein coat, यानी कि जब वायरस जो किसी भी होस्ट को इन्फेक्ट करता है तब वहाँ पर वो केवल प्रोटीन कोट को ट्रांसमिट करता है। या फिर prions consist of abnormally folded proteins, जो प्रायंस हैं ये क्या है? एबनॉर्मली फोल्डेड प्रोटीन्स हैं। तो इनमें से आपको इनकरेक्ट बताना है। यहाँ पर इनकरेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा? Option number C infective constituent in virus is the protein coat नहीं होता है, क्योंकि वायरस के पास क्या होता है? जेनेटिक मटेरियल, वही होस्ट में उसको डोनेट करता है, ठीक है, और वही डिजीज़ को कॉज करता है। तो यहाँ पर जो आ, अपना इन्फेक्शन जब करता है, जो ट्रांसमिट करता है, वो प्रोटीन कोट ना करके जेनेटिक मटेरियल करता है। Next question, question number 33, that is expressed sequence tags E S T S refers to. Tags जो है expressed sequence tags E S T S जो है ये क्या बताता है? Gene expressed as RNA, polypeptide expression, DNA polymorphism या फिर नोवेल डीएनए सीक्वेंस। तो यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Option number A genes expressed as a RNA. जो एक्सप्रेस्ड सीक्वेंस टैग्स है ई एस टी, ये क्या करता है? आरएनए की तरह जैसे जीन को एक्सप्रेस करवाता है, ठीक है। Next question, question number 34, which of the following immune response is responsible for rejection of kidney grafting. ठीक है, जैसे जो टिश्यू ग्राफ्टिंग या फिर you can say जो ग्राफ्टिंग होती है, ठीक है, यानी कि किसी भी ग्राफ्टिंग भी आपकी फोर टाइप्स की होती है, जीनोग्राफ्टिंग एंड ऑटोग्राफ्टिंग, ठीक है, इस तरीके से आपकी फोर टाइप्स की ग्राफ्टिंग होती है, यानी कि ट्रांसप्लांटेशन की बात होती है यहाँ पर। तो अगर किसी आ, किसी भी ऑर्गेनिज्म से किडनी को निकाल कर कर दूसरे ऑर्गेनिज्म में उसे ट्रांसप्लांट करवाया जाए तो उस समय जो उसके रिजेक्शन के लिए, यानी कि उस किडनी के रिजेक्शन के लिए जो रिस्पॉन्सिबल होता है इम्यून सिस्टम, वो क्या होता है, ऑटो इम्यून रिस्पॉन्स या फिर humoral immune response, inflammatory immune response या फिर सेल मीडिएट इम्यून रिस्पॉन्स। तो यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, that is option number D, cell mediate immune response. ठीक है, इसके लिए सेल मीडिएट इम्यून जो इम्यून सिस्टम है वो रिस्पॉन्सिबल होता है जो कि ट्रांसप्लांटेशन के रिजेक्शन के लिए। Okay, next question, question number thirty five, the frequency of recombination between gene pairs on the same chromosome measure of the distance between genes was explained by. जो रिकॉम्बिनेशन है, है ना, जब वो क्रॉसिंग ओवर होता है पैकेटीन स्टेज में, तो जो टेट्राड बनते हैं उनके बीच में जो आ, जब रिकॉम्बिनेशन होता है, जब क्रॉसिंग ओवर होता है, ठीक है, उसमें जब रिकॉम्बिनेशन होता है जीन के बीच में, तो वहाँ पर उनके बीच में जो डिस्टेंस होता है वो डिपेंड करता है कि उनके अंदर क्रॉसिंग ओवर हुआ है या नहीं, क्रॉसिंग ओवर कितना है, उनके बीच में लिंकेज कितना है, ठीक है, इस बात पे डिपेंड करता है। तो इस चीज़ को किसने एक्सप्लेन किया था, आपको यहाँ से करेक्ट आंसर बताना है। टी एच मॉर्गन, जे जे जो Gregor John Mendel, C Alfred Sturtevant, इसको आप करेक्ट कर लीजिए स्टर्टीवेंट, ठीक है, एंड जो लास्ट ऑप्शन है सटन बावरी। तो किसने एक्सप्लेन किया था इसको, तो वो थे हमारे अल्फ्रेड स्टर्टीवेंट। तो यहाँ हमारा करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, option number C. Okay, now next question, question number thirty six, it takes very long time for pineapple plants to produce flowers. ठीक है, जो पाइनएप्पल है इसमें जो फ्लावर्स आते हैं वो काफ़ी टाइम लेते हैं, यानी काफ़ी टाइम के बाद फ्लावर्स देखने को मिलते हैं। Which combination of hormone can be applied to artificially induced flowering in pineapple plants throughout the year to increase yield. ठीक है, पाइनएप्पल की यील्ड को इंक्रीज़ के लिए हम आर्टिफिशियली किस हार्मोन्स को यूज़ कर सकते हैं कि प्लांट में फ्लावरिंग जो है अर्ली हो जाए, है ना, उसके टाइम के अकॉर्डिंग उसमें प्लांट में जो फ्लावरिंग है वो जल्दी हो जाए और उसमें फ्रूट जल्दी आना स्टार्ट हो जाए। ठीक है, तो उसकी यील्ड को हम किस हार्मोन को यूज़ करके इंक्रीज़ कर सकते हैं।
तो आपके यहाँ पर फोर ऑप्शंस हैं, ऑक्सिन एंड एथिलीन को यूज़ करके, या फिर जिब्रेलिन एंड साइटोकाइनिन हार्मोन को यूज़ करके, जिब्रेलिन एंड एब्सिसिक एसिड को यूज़ करके, या फिर साइटोकाइनिन एंड एब्सिसिक एसिड को यूज़ करके। तो आप आंसर देने की कोशिश करेंगे। यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Option number A, auxin and ethylene. Auxin and ethylene को अगर हम आर्टिफिशियली यूज़ करेंगे तो जो पाइनएप्पल का प्लांट है उसमें फ्लावरिंग जो अर्ली फ्लावरिंग होगी, इससे कि जल्दी उसमें फ्रूट आएंगे और हमें क्या मिलेगी, अच्छी यील्ड्स देखने को मिलेगी। Okay, next question, question number thirty seven, that is identify the cells whose secretion protects the lining of gastrointestinal tract from various enzyme. क्या कह रहा है कि ऐसी कौन सी सेल्स हैं, ठीक है, जो हमारी गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक्ट को, जो हमारे डाइजेस्टिव एंजाइम है उनसे बचाती हैं, है ना। जो डाइजेस्टिव एंजाइम है वो हमारी गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक्ट पे वर्क ना करके वो पर्टिकुलर क्या फूड के डाइजेशन में ही अपना रोल प्ले करते हैं। तो वो कौन सी सेल्स हैं, कौन उन्हें प्रिवेंट करता है, ये आपको बताना है यहाँ पे। Chief cells, second goblet cells, या फिर ऑक्सिंटिक सेल्स, या फिर ड्यूोडेनल सेल्स। तो यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा option number C, goblet cells. जो गॉबलेट सेल्स हैं ये गैस्ट्रोइंटेस्टिनल ट्रैक्ट को जो है डिफरेंट डिफरेंट एंजाइम से उसे प्रिवेंट करती हैं कि जो एंजाइम्स हैं, ठीक है, वो कहीं गैस्ट्रोइंटेस्टिनल ट्रैक्ट को ही ना डाइजेस्ट कर दें, है ना, इसलिए उन्हें प्रिवेंट करती हैं। जो गोबलेट सेल्स हैं ये यूनिसेलुलर होती हैं, ठीक है, यूनिसेलुलर ग्लैंड्स होती हैं। आपको इस बात को भी अच्छे से याद रखना है। हमारी बॉडी में अगर यूनिसेलुलर की बात की जाए कि यूनिसेलुलर इंडोक्राइन ग्लैंड कौन सी हैं, ठीक है, जो हाँ, हमारी गोबलेट सेल्स हैं ये यूनिसेलुलर ग्लैंड्स होती हैं। Okay, next question number thirty eight, what is the site of perception of photoperiod necessary for induction of flowering plants. आपने देखा कि फ्लावरिंग प्लांट्स होते हैं वो फोटो पीरियडिज्म को शो करते हैं, है ना। लाइट की प्रेजेंस या एब्सेंस में उनमें मूवमेंट होता है, वो उसके लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं, रिस्पॉन्स देते हैं, ठीक है। तो उसके लिए प्लांट का कौन सा पार्ट्स रिस्पॉन्सिबल होता है? Lateral buds, pulvinus, shoot apex या फिर लीव्स। तो यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? लीव्स। जो फ्लावरिंग प्लांट्स की लीव्स हैं वो फोटो पीरियड के लिए परसेप्शन साइट की तरह वर्क करती हैं, यानी कि लाइट को एब्जॉर्ब करके रिस्पॉन्स करती हैं। Okay, Next question thirty nine, thirty nine, select the correctly written scientific name of mango which was first described by Carolus Linnaeus. देखिए BSc nursing entrance exam में बहुत डिफ़िकल्ट क्वेश्चन नहीं आते हैं। यहाँ पर मोस्ट आप जो क्वेश्चन हैं वो आपके इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ एनसीईआरटी से ही लिए गए हैं। और अगर आपने, अ, बीएससी कर रखी है, अगर आपने यूजी कर रखा है तो डेफिनेटली ये सारी चीज़ें आपको बहुत ईजी लग रही होंगी। ये क्वेश्चन एकदम से हलवा है कह सकते हैं आप, ठीक है, बहुत ही ईजी क्वेश्चन है। अगर आपने एक बार अच्छे से एनसीईआरटी को रीड कर लिया और आपकी बीएससी लेवल की preparation अच्छी है तो एंट्रेंस एग्जाम आप चुटकियों में क्रैक कर लेंगे। बस आपको माइनस मार्किंग को अच्छे से ध्यान में रखना है, ठीक है। और आपको अपने थ्री जो आपके तीनों के तीनों जो सब्जेक्ट हैं फिजिक्स, केमिस्ट्री एंड बायोलॉजी, उन्हें इक्वल वेटेज देना है, इक्वल उन्हें तैयार करना है, ठीक है, तभी आपका एग्ज़ाम एक ही बार में अच्छे से आप क्रैक कर सकते हैं। ओके, देखो कितना इजी क्वेश्चन यहाँ पर पूछा है आपसे। क्या पूछा है कि जो मैंगो है इसका साइंटिफिक नेम क्या है। आप सभी को पता है कि मैंगो का scientific name first time Carolus Linnaeus ने रखा था, है ना। तो यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, मैंजीफेरा इंडिका कैरोलस लीनियस, या फिर Mangifera indica Linnaeus, Mangifera indica या फिर मोंगोफेरा इंडिका। तो आप आंसर करने की कोशिश करेंगे। Very easy question and very very important. आपको अच्छे से साइंटिफिक नेम प्लांट्स के एंड, आ, कुछ एनिमल्स के याद कर लेने हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, option number C, Mangifera indica Linnaeus. Okay, now next question, question number forty, xylem translocates, xylem translocates water only. जो जाइलम है, जो प्लांट्स में वैस्कुलर बंडल्स हैं, उनका फंक्शन क्या है। वैस्कुलर बंडल में जला-, जाइलम एंड फ्लोएम आते हैं, ठीक है। तो जाइलम क्या ट्रांसलोकेट्स करता है, only water, water and mineral and salts only, water, mineral, salts and some organic nitrogen only, या फिर water, mineral, salts, some organic nitrogen as well as hormones, है ना। तो यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। वाटर के साथ साथ जो मिनरल्स हैं, सॉल्ट्स हैं, जो सॉइल से एब्जॉर्ब किया है, इसके साथ साथ जो ऑर्गेनिक नाइट्रोजन्स हैं, ठीक है, जो ऑर्गेनिक नाइट्रोजनस कंपाउंड्स हैं उन्हें, एंड इसके साथ साथ कुछ हार्मोन्स को भी ये क्या करते हैं, ट्रांसलोकेट करवाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर क्या हो गया, option number D. Next question, question number forty one, Graves disease caused due to, जो ग्रेविस डिजीज है ये किसके कारण होती है? Hyposecretion of thyroxine, hyposecretion of thyroxine या फिर हाइपोसिक्रीशन ऑफ थायराइड या सिक्रीशन ऑफ कॉर्टिसोल। किस हार्मोन के एक्सेस सिक्रीशन के कारण ग्रेवियस डिजीज हो जाती है? तो यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? हाइपोसिक्रीशन ऑफ थायरॉक्सिन हार्मोन। ठीक है, थायरॉक्सिन हार्मोन के एक्सेस सिक्रीशन से ग्रेविस डिजीज हो जाती है। Next question, question number 42, cell in G naught phase. अगर सेल जी नॉट फेज में है तो वो क्या कर सकती है? Exit the cell cycle, enter the cell cycle या फिर सस्पेंड द सेल साइकिल या टर्मिनेट द सेल साइकिल। अगर आपकी सेल जी नॉट फेज में है तो वो क्या कर रही है? वो सेल अपने किसी भी परमानेंट फंक्शन के लिए फिक्स होने के लिए अपने आप को प्रिपेयर कर रही है, यानी कि वो चाहेगी कि हम सेल साइकिल में इंटर कर जाएं। क्या चाहेगी? सेल साइकिल में इंटर कर जाएं और डिवाइड करके किसी भी परमानेंट फंक्शन के लिए फिक्स हो जाएं। अगर सेल जी नॉट फेज में से एग्जिट हो गई है, सेल साइकिल से एग्जिट हो गई है, तो फिर वो जी नॉट फेज में चली जाएगी, उसके बाद वो किसी भी फंक्शन के लिए फिक्स हो जाएगी। ठीक है, ये बात समझ आई। तो यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number B, enter the cell cycle. Clear. Next question that is 43, which of the following contraceptive methods involve a role of hormone. ठीक है, जो कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड्स हैं इनमें से आपको बताना कि ऐसी कौन सी, कौन कौन सी कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड्स हैं जो कि हार्मोन, हार, जो उनका रोल है वो हार्मोनल है। फर्स्ट लैक्टेशनल एमनोरोइया, पिल्स या फिर इमरजेंसी कॉन्ट्रासेप्टिव्स। ठीक है, and second barrier method lactation amenorrhoea या फिर copper T, pills, emergency contraceptives या फिर पिल्स, इमरजेंसी एंड कॉन्ट्रासेप्टिव्स। तो यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Lactational pills and emergency contraceptives जो हैं ये हार्मोन की तरह वो करेंगी, है ना। इनका रोल किसमें होगा? हार्मोनल, अ, रोल है इन मेथड्स का। Now next question, question number 44, tidal volume and expiratory reserve volume of an athlete in 500 ml and 1000 ml respectively. Tidal volume कितना है? यहाँ पर टाइडल वॉल्यूम है 500 ml, ठीक है। टाइडल वॉल्यूम कितना है? 500 ml एंड जो एक्सपायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम है ये कितना है? 1000 ml है। What will be his expiratory capacity of the residual volume is 1200 ml, ठीक है। क्या पूछा है आपसे कि इसकी जो एक्सपायरेटरी कैपेसिटी है, ठीक है, एक कोई एथलीट है उसका टाइडल वॉल्यूम कितना है? 500 ml है एंड एक्सपायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम कितना है? 1000 ml है, ठीक है, और रेसिडुअल वॉल्यूम कितना है? 1200 ml है। तो आपको यहाँ पर क्या निकालना है? एक्सपायरेटरी कैपेसिटी निकालना है, ठीक। तो इसकी कैपेसिटी कितनी हो जाएगी? जो 1500 ml हो जाएगी, ठीक है। यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Option number A 1500 ml। Okay, जब हम रिस्पायरेशन वाला टॉपिक पढ़ाएंगे तो हम वहाँ पर डिटेल में बताएंगे कि टाइडल वॉल्यूम कैसे निकालते हैं, टाइडल वॉल्यूम क्या है, एक्सपायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम क्या है एंड एक्सपायरेटरी कैपेसिटी कैसे निकालते हैं। इसके लिए फार्मूले से उन्हें हम डिटेल में आ, अपने इस जो है डिटेल क्लास में बात करेंगे, ठीक है। तो आप प्रैक्टिस सेट लगाते रहिए, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर सॉल्व करते रहिए, इसके साथ साथ आप डिटेल क्लास को भी पढ़िए, है ना। टाइम निकालिए और डिटेल क्लास को भी एक बार अच्छे से रिवाइज करते चलिए। अगर आपके एक बार कॉन्सेप्ट क्लियर हो गए ना तो फिर आपसे चाहे कैसा भी क्वेश्चन पूछे, क्यों ना उसको मॉडिफाई करे, चाहे एक्सपायरेटरी कैपेसिटी पूछे, चाहे जो आपसे यहाँ पे टाइडल वॉल्यूम की कैपेसिटी पूछता, तो आप डेफिनेटली निकाल पाएंगे वहाँ से, है ना। तो कॉन्सेप्ट क्लियर करना बहुत ज़रूरी है। तो आप जो है जो प्रैक्टिस सेट करने के साथ साथ आप जो है डिटेल क्लास को भी अटेम्प्ट करिए। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। Question number 45, that is DNA precipitations out of a mixtures of biomolecule can be achieved by treatment with. मानिए कि आपके पास एक सेल है, ठीक है ना, उस सेल में आपका न्यूक्लियस, न्यूक्लियस के अंदर आपका क्या है, डीएनए है। जैसे आपने सेल को क्या किया, ग्रिंड किया, यानी कि किसी भी डीएनए, जो किसी भी सेल के डीएनए का आप स्टडी करना चाहते हैं, उसका मॉलिक्यूल्स देखना चाहते हैं, उसमें जीन एक्सप्रेशन कुछ भी करना चाह रहे हैं, तो क्या करना पड़ेगा, आपको डीएनए को सेल से सेपरेट करना पड़ेगा, है ना। तो जब हम डीएनए को सेल से सेपरेट करते हैं, उस समय जो हमारे पास सेल को ग्रिंड करने के बाद जो बायोमोलिक्यूल्स का मिक्सचर्स होता है, उसमें से हम डीएनए को कैसे प्रेसिपिटेट कर सकते हैं, उसके लिए कौन से बायोकेमिकल्स को यूज़ करते हैं, आइसोप्रोपेनॉल को यूज़ करते हैं क्या, या फिर चिल्ड एथेनॉल को यूज़ करते हैं, मेथेनॉल को जो है methanol at room room temperature, क्या रूम टेम्परेचर पे मेथेनॉल को डालकर उसे हम प्रेसिपिटेट करते हैं, या फिर चिल्ड क्लोरोफॉर्म डालते हैं। तो यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बच्चों, Option number B chilled ethanol. Chilled ethanol से हम लोग डीएनए को प्रेसिपिटेट कर लेते हैं। उसके जो हमारे पास ग्राइंडिंग मिक्सचर्स था, जो बायोमोलिक्यूल्स का मिक्सचर्स था, उसमें से हम उसमें चिल्ड एथेनॉल डालकर उसे प्रेसिपिटेट कर लेते हैं। ओके, आई होप आपको क्वेश्चन बहुत इजी लग रहे होंगे, चीज़ें समझ में आ रही होंगी। अगर आपने डिटेल में थोड़ा सा भी पढ़ा है तो ज़रूर आपको समझ में आ रहा होगा। Next question, question number 46, select the correct group of bio control agents, है ना। बायो कंट्रोल एजेंट्स के बारे में पढ़ा है क्या आपने? आपको यहाँ से बताना है कि बायो कंट्रोल एजेंट्स क्या हैं। बैसिलस थुरिंजिएंसिस, ये प्लीज़ आप स्पेलिंग को करेक्ट कर लेंगे, बैसिलस थुरिंजिएंसिस या फिर to-, tobacco mosaic virus, aphids, Trichoderma baculovirus, Bacillus thuringiensis, Oscillatoria, Rhizobium, Trichoderma, Nostoc, Azospirillum, Trichoderma. तो हम जो है बायो कंट्रोल के लिए किससे यूज़ करते हैं? इसमें से ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, ट्राइकोडर्मा को यूज़ करते हैं, वैक्यूलोवायरस एंड बैसिलस थुरिंजिएंसिस को यूज़ करते हैं। ठीक है, next question, question number 47, which of the following pairs of organelles does not contain DNA? इनमें से ऐसी कौन सी ऑर्गेनलीज है जिसके पास डीएनए एब्सेंट होता है, यानी कि डीएनए नहीं होता है? माइटोकॉन्ड्रिया एंड लाइसोसोम। तो माइटोकॉन्ड्रिया के पास तो डबल स्ट्रैंडेड सर्कुलर डीएनए होता है लाइक प्रोकैरियोट सेल, है ना। तो ये तो हमारा ऑप्शन गलत हो गया। क्लोरोप्लास्ट एंड वैक्यूल्स, क्लोरोप्लास्ट के पास भी डबल स्ट्रैंडेड सर्कुलर डीएनए होता है। माइटोकॉन्ड्रिया एंड प्लास्टिड को सेमी ऑटोनोमस ऑर्गेनलीज कहते हैं, याद है आपको? हमने डिटेल में सेमी ऑटोनोमस ऑर्गेनलीज को ऑलरेडी पढ़ लिया है, आप चैनल पर इस वीडियो को जाकर देख सकते हैं। C, option number C, lysosome and vacuoles. क्या लाइसोसोम में डीएनए होता है? नहीं ना। लाइसोसोम क्या है? अ, जो बेस, जो हमारे पास गोल्जी बॉडी थी वही वेसिकल्स का फॉर्मेशन कर रही थी जिनमें हाइड्रोलिटिक एंजाइम्स थे, है ना। तो लाइसोसोम के पास तो कोई अपना डीएनए नहीं होता है। एंड इसके साथ साथ वैक्यूल जो होते हैं, वैक्यूल्स, इनमें भी इनका अपना कोई डीएनए नहीं होता है। ठीक, वैक्यूल की जो सेल वॉल होती है, आ, जो सॉरी जो वैक्यूल की, आ, प्लाज्मा मेम्ब्रेन होती है, इसे टोनोप्लास्ट कहते हैं। ये बात आप याद रखेंगे। ठीक, आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएंगे माइटोप्लास्ट किसे कहते हैं, किसकी प्लाज्मा मेम्ब्रेन को माइटोप्लास्ट कहते हैं। And next is nuclear envelope and mitochondria. तो न्यूक्लियर एनवेलोप तो, आ, जो है, आ, अलग से कोई तो ऑर्गेनली है नहीं, वो तो न्यूक्लियस का ही जो आउटर मेम्ब्रेन है, जो उसकी प्लाज्मा मेम्ब्रेन, उसी को तो हम न्यूक्लियर एनवेलोप कहते हैं। तो ये भी हमारा क्या हो गया, गलत हो गया। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर बच्चों क्या हो गया, that is Lysosome and vacuoles, option number C. ठीक है, option number C lysosome and vacuoles. Next question number 48, which of the following muscular disorder is inherited. इनमें से वो कौन सा डिसऑर्डर है जो नेक्स्ट ऑफस्प्रिंग में जा सकता है, है ना? टेटेनी या फिर मैस्कुलर डिस्ट्रॉफी, माइस्थेनिया ग्रेविस या फिर बॉटुलिज्म। तो यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? मैस्कुलर डिस्ट्रॉफी, जो कि जेनेटिकली इनहेरिटेबल होती है। Okay, next question, question number 49, the ciliated epithelium cells are required to move particles over mucus in specific direction. In humans these cells are mainly present in. क्या पूछ रहा है यहाँ से आपसे कि सीलिएटेड एपिथेलियम की सेल्स जो हैं, ठीक है, वो उनमें क्या होता है, वन वे मूवमेंट होता है, ठीक है। तो वो कहाँ पर प्रेजेंट है? बाइल डक्ट एंड ब्रैंक्यूल्स में, या फिर fallopian tubes and pancreatic duct में, या फिर Eustachian tube and salivary gland में, या फिर ब्रांक्यूल्स एंड फैलोपियन ट्यूब में। तो यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Correct answer that is option number D, bronchioles and fallopian tube में वन वे मूवमेंट के लिए सीलिया प्रेजेंट होते हैं और यही सीलिया क्या है? सीलिएटेड एपिथेलियम सेल्स हैं, ठीक। तो ये सीलियल, सीलिएटेड एपिथेलियल सेल्स कहाँ प्रेजेंट हैं? ब्रैंक्यूल्स में, यानी कि हमारी रिस्पायरेटरी ट्रैक्ट में एंड फैलोपियन ट्यूब में, जो कि वन वे मूवमेंट के लिए रिस्पॉन्सिबल होती हैं। क्लियर? एंड इस सेशन का last question, question number 50, purines found both in DNA and RNA are, है ना। जो डी, जो हमारे पास डीएनए है, है ना, जो हमारे पास डीएनए है या फिर जो हमारे पास आरएनए है, इनमें कौन सा जो प्यूरिन है वो दोनों में प्रेजेंट होता है। तो आप सभी को पता है कि डीएनए हो या आरएनए हो, उसमें दो नाइट्रोजनस बेसेस प्रेजेंट होते हैं, टू टाइप्स के नाइट्रोजनस बेसेस प्रेजेंट होते हैं, that is purines and pyrimidines, ठीक है। Purines and pyrimidines, purines and pyrimidines को डिटेल में इसकी स्ट्रक्चर्स क्या है, इसमें बॉन्डिंग क्या है, इस सभी को हम लोगों ने पढ़ चुके हैं मॉलिक्यूलर बायोलॉजी के अंतर्गत, ठीक है। इसी चैनल पर अवेलेबल है, आप देख सकते हैं वीडियो को और वहाँ से अपने प्यूरिन्स एंड पायरिमिडीन्स के कॉन्सेप्ट को क्लियर कर सकते हैं, ठीक है। तो प्यूरिन्स क्या है? एडेनिन एंड थायमीन है, या फिर एडेनिन एंड साइटोसिन है, या फिर थायमीन एंड ग्वानिन है, या फिर एडेनिन एंड ग्वानिन है।
तो जो हमारे पास प्यूरिन्स है ये क्या है, एडेनिन एंड ग्वानिन है, जो कि दोनों में ही, चाहे डीएनए हो चाहे आरएनए हो, दोनों में ही पाई जाती है, दोनों में ही ये नाइट्रोजनस बेस प्रेजेंट होते हैं। क्लियर? तो यहाँ पर हमारा ऑप्शन क्या सही हो जाएगा, option number D, adenine and guanine. ठीक है, तो प्यूरिन्स में क्या आ गया हमारे पास, एडेनिन एंड ग्वानिन, और जो हमारे पास पायरिमिडिन्स है, पायरिमिडिन्स है इसमें क्या आ जाएगा हमारे पास, साइटोसिन, थाइमिन एंड यूरेसिल, जिसमें से यूरेसिल केवल और केवल आरएनए में प्रेजेंट होता है। ओके, तो आई होप ये सारे क्वेश्चन आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल रहे होंगे और आपने सारे क्वेश्चंस के आंसर देने की कोशिश की होगी, है ना। तो आप अपनी preparation को एनालाइज करिए कि आपने 25 क्वेश्चंस में से कितने क्वेश्चन आप सही कर पाए हैं। ओके, तो आप अगर चैनल पर नए हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, शेयर एंड लाइक कर दीजिए। ठीक है, और इसी तरीके से हम और सर्च करेंगे आपके लिए कि जो आपके प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर सॉल्व कराने की कोशिश करेंगे। इसके साथ साथ हम आपके लिए कुछ मॉडल papers भी बनाएंगे जो आपके लिए एग्जाम के लिए बहुत ही हेल्पफुल रहेंगे। ठीक है, तो चलिए मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। तब तक आप इस सेशन को एंजॉय करें एंड आप अपनी स्टडी को कंटिन्यू रखें और अच्छे से चीज़ों को अच्छे से और ध्यान से पढ़ें। ठीक है, कॉन्सेप्ट को क्लियर करते रहें। ओके, चलिए बाय बाय, टेक केयर।